Hello friends, welcome to my channel science learners. आज के इस वीडियो में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, जैसे कि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि social pharmacy से आने के पूरे पूरे चांसेस है, उसको थोड़ा एक्सप्लेनेशन करेंगे। साथ में एक नोटिफिकेशन आया है बोर्ड की तरफ से जो ऑलरेडी आज आफ्टरनून यानी कि आज नाइनटीन दिसंबर को आफ्टरनून में हमको मिल गया था, उसके बारे में भी आपको थोड़ा नॉलेज मिल जाएगा और साथ में थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या फिर पीडीएफ के बारे में भी आपको एंड तक वीडियो के मालूम हो जाएगा। तो ये फर्स्ट लेसन चल रहा है social pharmacy का, जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू social pharmacy. इसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एक्सपेक्टेड जो है, जो इस साल अभी जो बच्चे एग्जाम देना, देने वाले हैं जनवरी जो ग्यारह तारीख से है, उनके लिए ये है। तो इसमें ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि describe the important features of the national health policy 2017, यानी कि 2017 का जो नेशनल पॉलिसी बना है उसके फीचर्स क्या क्या हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं, उसके इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल सिद्धांत क्या क्या हैं। तो वो टेन इसके सिद्धांत है, दस हैं इसके। तो वो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। जो फर्स्ट है वो है प्रोफेशनलिज्म, इंटीग्रिटी एंड एथिक्स। जो सेकंड है वो equity, third affordability, fourth universality and उसके बाद है patient centred and quality of the care, accountability and inclusive partnerships, pluralism, decentralisation, dynamism and adaptiveness. तो ये सारे नोट्स तो आपके पास होंगे ही, लेकिन आज कोशिश करेंगे कि ज़्यादातर अगर पिक्चर के साथ, एक पिक के साथ अगर किसी चीज़ को समझाया जाए तो विजुअलिटी के साथ तो ज़्यादा बच्चों को याद रह जाता है। इसलिए मैं एक छोटी कोशिश कर रही हूँ कि इसमें पिक्स के साथ आपको हेडिंग्स कम से कम याद रहे, ताकि आप एग्जाम में आपके फाइव मार्क्स का मैक्सिमम आपको लिखना होगा, उसके बाद तीन मार्क्स का, फिर उसके बाद एक एक मार्क्स का है। तो जो न्यू सिलेबस के बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। तो आप कम से कम, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके हेडिंग्स भी आप याद कर लेंगे और according to the question exam में आपको लिख करके आना है। तो फर्स्ट जैसे है इसमें कि प्रोफेशनलिज्म, इंटीग्रिटी एंड एथिक्स, यानी कि जो पहला सिद्धांत जो है 2017 का नेशनल हेल्थ इसका, तो ये जो फर्स्ट जो प्रोफेशनलिज्म है ये क्यों दिया गया है, ये जितने भी इसके जो पॉलिसी बने बनाए गए हैं हेल्थ पॉलिसी, वो इसलिए बनाए गए हैं कि लोगों के जो पूरे इंडिया भर के जो लोग हैं उन सब का हेल्थ स्टेटस अच्छा करने के लिए। तो इसमें जो पॉलिसी बना है, इसमें फर्स्ट पॉलिसी आपको याद ऐसा रखना है कि आपको खुद सोचना है कि आप पॉलिसी बना रहे हैं। तो जब आप पॉलिसी बनाएंगे तो आप लोगों के बेहतरी के लिए, उनके हेल्थ के बेहतरी के लिए क्या क्या करना सोचेंगे। तो सबसे पहले इसमें आ जाता है प्रोफेशनलिज्म, यानी कि जितना भी हेल्थ से रिलेटेड जितने भी पॉलिसीज़ हैं उसका पहला सिद्धांत यही है कि प्रोफेश प्रोफेशनलिज्म किया जाए, यानी कि व्यावसायिक बनाया जाए। यानी कि जो भी बजट सरकार देती है लोगों के हेल्थ के लिए, वो सिर्फ अगर सरकार उसमें अगर अपना बजट डालेगी तो कितना भी डालेगी तो कम पड़ जाएगा। तो इसके लिए जहाँ पर भी पब्लिक के हेल्थ सर्विसेज हैं उसको अगर थोड़ा प्रोफेशनलिज्म कर दिया जाए, यानी व्यावसायिक बना दिया जाए। जैसे आपने देखा भी होगा कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में पहले सब पूरा फ्री मिलता था, लेकिन एक मिनिमम चार्जेस अब रख दिया गया है, जिससे पूरे लोगों के लिए जब हम देने जाएंगे तब तो हमको बहुत कम रेट लगेगा। जैसे दो रुपये में हम सिर्फ अपना नाम लिखा ले रहे हैं वहाँ पे, या फिर डायग्नोसिस के लिए थोड़े पैसे लग जा रहे हैं, हमारे लिए वो कम होगा। लेकिन कलेक्टिवली जब आ, सरकार के पास ये पैसे पहुँचेंगे तो वो इस्तेमाल करके हमारे और पॉलिसीज़ बना सकते हैं और हमारे हेल्थ को अच्छा कर सकते हैं। तो फर्स्ट यही था कि बजट को कैसे बढ़ाया जाए और लोगों को कलेक्टिवली इसमें कैसे इन्वॉल्व किया जाए ताकि उनके ही पैसों को उनके लिए कैसे हम अच्छा से अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका integrity in the work place. Integrity यानी कि सिर्फ एक जने के करने से ही काम नहीं होगा, इसके लिए सरकार को, पब्लिक को, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे सबको एक साथ मिल करके इसको ट्रुथनेस ट्रुथनेस के साथ, यानी कि जो भी हम काम कर रहे हैं उसमें ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, उसमें सबके बेहतरी के लिए जो भी काम हो रहा है वो सबको उस पर ट्रस्ट होना चाहिए कि नहीं सरकार ने ये पॉलिसी बनाया है तो उसको पूरे ईमानदारी से उसको लागू भी करना है और उसको फॉलो अप करते हुए हेल्थ अच्छा करना है पूरे लोगों को, जितनी भी जनता है इंडिया के उन सब के लिए, सिर्फ एक जने के लिए नहीं है। नेक्स्ट इसमें आता है इथिक्स। इथिक्स यानी कि लीगल चीज़, जो भी पॉलिसीज़ बन रहा है या जब हम आ, सरकार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में जो भी हमें प्रोवाइड कराती है, दवाइयाँ हो चाहे इलाज हो, तो वो पूरे लीगल होना चाहिए, यानी कि हर चीज़ वो जो होगा वो रिकॉर्डेड होगा और वो पूरे ट्रांसपेरेंसी के साथ लीगल चीज़ें ही होंगी, इलीगल चीज़ें नहीं करना है। क्यों बोले तो पूरे लोग जब ट्रस्ट जिस आ, सरकार पे कर रही है, जब पॉलिसीज़ बन रही हैं तो उसमें ट्रांसपेरेंसी होना, उसमें लीगल चीज़ आना, उसमें प्रोफेशनलिज्म आना, ये सब बहुत ज़रूरी हो जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे इक्विटी। इक्विटी यानी कि न्यायिक समानता, यानी कि हर एक लोगों को बराबरी की नज़र से देखा जाना और उनका उपचार करना, उनका ट्रीटमेंट करना, उनको इलाज दे देखना, वो भी एक नज़रिए से, यानी कि चाहे वो अमीर हो गरीब हो, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो, किसी भी रिलीजन का हो, लेकिन सबको एक जैसा ही इलाज मिलना।
नेक्स्ट है अफोर्डेबिलिटी। अफोर्डेबिलिटी मतलब कि जब सरकार पॉलिसीज़ बना रही है तो वो उसमें जब चार्जेस भी लगा रही है तो इतना मिनिमम लगाए कि एक गरीब से गरीब भी उसको अफोर्ड कर सके, उसको वो पैसे चुका सके, उस पर वो उतना खर्च कर सके। जैसे कोई सा भी एक ट्रीटमेंट ही है, चाहे वो एक्सरे लेना हो, चाहे वो डायग्नोसिस करना हो, चाहे ब्लड टेस्ट हो, कुछ भी हो, एक मिनिमम चार्ज जो भी होगा, या फिर कोई सी भी बीमारी का इलाज है या दवाई लेना है तो कम से कम इतना मिनिमम चार्ज लगाया जाए जो एक गरीब से गरीब बिलो पावर्टी वाला इंसान भी ईज़िली उसको एफोर्ड कर सके, यानी कि पैसे दे सके और अपना इलाज करा सके या फिर इसका फ़ायदा उठा सके पॉलिसी का। नेक्स्ट है fourth, patient centred and quality of the care. Patient centred, इससे पहले जब भी पॉलिसीज़ बनी या फिर जो भी हॉस्पिटल में लोगों को इलाज दिया जाता था वो पेशेंट सेंटर्ड नहीं था, लेकिन इस पॉलिसी में पेशेंट सेंटर्ड यानी कि हम जो भी काम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल जैसे हमने कोविड में देखा कि uh, ये आया वैक्सीन्स आए, तो वैक्सीन्स में भी जो हम लोगों को देंगे तो लोगों का उसमें जो इलाज हम दे रहे हैं, वैक्सीन दे रहे हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ लोगों की बेहतरी के बारे में ही होना चाहिए। यानी कि जैसे हम वैक्सीन दे रहे हैं तो उनको टाइम पे वैक्सीन मिलना, मुफ्त मिलना और उनको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होना, ईजिली अवेलेबल होना, चार्जेस नहीं लगना या लग भी रहा है तो मिनिमम लगना, ये सारी चीज़ें सिर्फ पेशेंट के बारे में ही आ, सोच करके वो चीज़ों को आ, जैसे वैक्सीन है उसको डिस्कवर किया गया, लोगों तक पहुंचाया गया और उसका इफेक्ट भी दिखा गया। नेक्स्ट है अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी मतलब कि सरकार ने कहा कि अगर हम पॉलिसी बना रहे हैं तो उसका मेन मकसद ये भी होगा कि उसकी हम जिम्मेदारी भी लेते हैं। जैसे कि हॉस्पिटल में पेशेंट को इलाज दिया जा रहा है और इलाज के दौरान अगर कुछ गलत चीज़ें हो जाती हैं या फिर उसकी जिम्मेदारी लेना, वो भी सरकार की ही जिम्मेदारी बनती है। तो ये पॉलिसीज़ में ट्रांसपेरेंसी के साथ साथ अकाउंटेबिलिटी भी रखा गया। नेक्स्ट है इंक्लूसिव पार्टनरशिप। इंक्लूसिव यानी इंक्लूड करना, सभी लोगों को इंक्लूड करना, वो भी पार्टनरशिप में। पार्टनरशिप यानी कि जब हम इसमें पूंजी लगा रहे हैं, इसमें हम जब बजट दे रहे हैं, तो सिर्फ एक जना या एक ट्रस्ट या एक गवर्नमेंट चाहेगा तो ये बहुत मुश्किल की बात होगा। अगर जैसे कि शेयर मार्केटिंग में हो जाता है कि सबकी भागीदारी होना, तो इसमें भी सरकार ने कहा कि इस पॉलिसी को रन करने के लिए जो कि 2017 में बना, ये जब ही चल पाएगा जब इसमें सब अपने अपने भागीदारी देंगे, चाहे वो पेशेंट हो, चाहे वो हॉस्पिटल वाले हों, चाहे वो बनाने वाले हों, चाहे उसको उपभोग करने वाले हों।
प्लूरलिज्म का मतलब होता है कि ये जो भी पॉलिसी बना है ये एक जने को सोच करके या एक कास्ट को सोच करके, एक पर्टिकुलर इंसान को सोच के नहीं बनाया गया है। ये कलेक्टिवली पूरे, अ, जितने भी, उम, पॉपुलेशन है इंडिया के, उन सबको नज़र में रख करके ये पॉलिसीज़ बनाए गए हैं। और नेक्स्ट है यूनिवर्सैलिटी का भी मतलब वही है कि, अ, जो भी फॉर एग्जांपल फिर से हम वही लेते हैं कि जैसे वैक्सीन है तो सिर्फ वैक्सीन सिर्फ एक एज वालों को नहीं दिया गया है, एक कास्ट वाले को नहीं दिया गया है, एक रिलीजन को देख करके नहीं दिया गया है। जैसे कि कोविड में सबको ज़रूरत था तो सबके लिए, अ, एक पॉलिसी बनी कि ये एज के ये ग्रुप को इस दिन लगेगा, फिर उसके बाद वाले इतना इतने डोज लगेंगे और, अ, इ-, इसका इतना गैप रहेगा और इतने लोगों को इंक्लूड किया जाएगा विद रिकॉर्ड, हर चीज़ रखा गया। नेक्स्ट है डिसेंट्रलाइजेशन। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब ये जो पॉलिसीज़ बन रही हैं ये बना तो रहे हैं, अ, केंद्र सरकार, लेकिन डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब ये हो जाता है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो जो स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, लेवल के भी लोग सजेशन दे सकते हैं सेंटर को और वो उसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। तो ये फिर केंद्र नहीं रह जा-, जाता, इसमें सबको ऑप्शंस मिल रहा है कि सब अपने अपने सजेशन रखें, सब अपने अपने इसमें बेहतरी के लिए इसमें अपने अपने राय रख करके सेंटर को, अ, भेज सकते हैं अपने अपने सजेशंस, और उसको देखते हुए सेंटर वाले इसको चेंज कर सकते हैं या फिर अथॉरिटी भी दे सकते हैं स्टेट वालों को, स्टेट गवर्नमेंट को या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल को। एंड लास्ट है डायनामिज्म एंड द एडेप्टिवनेस, यानी कि, अ, इसमें इस है, इस हेडिंग में ये कहा जा रहा है कि, उम, हर एक, हर एक जो भी इसमें हेल्थ, अ, सेक्टर है वो डायनामिक होना चाहिए, यानी कि टाइम को देखते हुए जैसा सिचुएशन आता है उसके हिसाब से ढलना, उसके हिसाब से फिर इसमें चेंजेस लाना, प्रगतिशील होना और न्यू न्यू जो भी इ-, इनोवेटिव चीज़ें आ रही हैं वो इसमें इंक्लूड होना, और साथ में एडेप्टेटिव, एडेप्टेटिव यानी कि उसको फिर एडप्ट कर लेना, यानी कि जैसे न्यू टेक्नोलॉजी आए, चाहे वो इक्विपमेंट में हो, चाहे वो ट्रीटमेंट में हो, चाहे वो, उम, न्यू ड्रग्स में हो, तो नई चीज़ों को अपनाना और उसको फिर फॉलो करना या फिर उसको इस्तेमाल करना। इसके साथ ही आपको ये नोटिफिकेशन भी दिख रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। बहुत सारे बच्चे Revaluation के बारे में पूछ रहे थे कि Revaluation का डेट आया कि नहीं आया, तो आज का ये नोटिस मिला हुआ है जो कि 19/12/2022 को मिला है और ये आपको मालूम भी हो गया होगा, आफ्टरनून में आ गया था। ये Revaluation डेट आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें यहाँ पे 30/12/2022 है। इस डेट को Revaluation भी है, साथ में आप जैसे कि मालूम है कि अभी भी जो रिज़ल्ट आया था 14 को, और फिर उसके बाद एक और, अ, रिज़ल्ट पीडीएफ, अ, दिया गया था कॉलेज को जिसमें कि रेक्टिफिकेशन किया हुआ था, तो उसके लिए ये नोटिस मेनली आया है कि अगर आपको अभी भी कुछ चेंज कराना है, जैसे कि आपके नाम के स्पेलिंग का चेंज कराना है, या फिर आपके रिजल्ट में कुछ मिसमैचिंग आ रहा है, या फिर डिफ़िकल्टी आ रही है, या फिर जो बच्चे कंप्लेन कर रहे थे कि पहले वो पास हो गए सप्ली वाले और अभी उनका फेल बता रहा है, तो वैसे वाले बच्चे को सिर्फ अपने कॉलेज के प्रिंसिपल को आप मिलिए, उनको एक कॉपी आप अपना दीजिए, जो भी आपका पास वाला पहले का था उसका एक हार्ड कॉपी दे दीजिए और अपना कंप्लेन वहाँ पे जा कर के पहले बताइए आप अपने अपने कॉलेज के प्रिंसिपल्स को, ताकि ये जो भी काम जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, जैसे कि मिस्टेक्स इन बैक एंट्री या सेशनल या रीसेशनल में कुछ प्रॉब्लम हुआ है, या थ्योरी प्रैक्टिकल मार्क्स वहाँ तक नहीं पहुँचा है, या फिर चेंज करना है, ये non declaration of result, result कुछ बच्चों का नहीं आया, विदहेल्ड आया, या कुछ और भी जो भी आपको बोर्ड के बोर्ड को इंफॉर्मेशन पहुंचानी है तो वो आपको कॉलेज के थ्रू ही पहुंचानी है। तो सबसे पहले आप अपना कंप्लेंट लेके आपको जो भी परेशानी है आप अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से मिलिए और वो जैसे जैसे करेंगे तो ये कॉलेज के प्रिंसिपल से ही, लेकिन आपको उनको जा कर के मिलना है और अपने जो भी प्रॉब्लम है वो उनके उनके सामने रखना है। तो वो आपको बताएंगे कि आप ये वन कॉपी, आप हार्ड कॉपी, आप अपना मार्क्स कार्ड का लगाओ तो ये लगाओ, कुछ भी बोलेंगे वो, वो आपको करना है on the time. Time last date है थर्टी ट्वेल्व, लेकिन हो सकता है कॉलेज वाले एक दो दिन पहले आपसे मांगे ये सब चीज़ें। और Revaluation का डेट भी यही है, थर्टी दिसंबर है इसी साल का टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को। इसके साथ ही आपको ये पॉम्पलेट दिख रहा है, ये है admission Sultan college of pharmacy का। अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो इस कॉलेज में ऑनलाइन एंड ऑफलाइन प्रैक्टिकल के साथ सारी चीज़ें प्रोवाइड बच्चों को कराई जाती हैं और एडमिशन ओपन हो गए हैं। अगर आपको एडमिशन के एडमिशन लेने के लिए कुछ भी आपको क्वेरीज है तो आप दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, या फिर आपको नोट्स वगैरह चाहिए तो भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। With this take care and for upgrading और for a new update be watching my channel Science Learner. Till then take care, thank you.